नमस्कार, मेरा नाम प्रिंस मिश्रा है और आप ek news 24 देख रहे हैं। बिहार में अब जो है tejashwi yadav संवाद यात्रा पर निकले हैं। संवाद यात्रा के दौरान जो है वो लगातार कह रहे हैं कि एनडीए के जो घटक दल है नीतीश कुमार, वो जो है कहीं ना कहीं मेरे पास आते हैं और गिड़गिड़ाने का काम करते हैं और 2025 का विधानसभा चुनाव होना है, ऐसे में संवाद यात्रा कहाँ तक सफल होगी और जिस तरीके से राजनीति का जो कयासों का जो बाजार होता है उसमें अब ये आशंका जताई जा रही है कि नीतीश कुमार फिर से जो है पलटी मारने वाले हैं। इसी सब तमाम मुद्दों को लेकर हम सीधी बातचीत करेंगे। हमारे साथ भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता हैं कुंतल कृष्ण। क्या लग रहा है कि जो tejashwi yadav संवाद यात्रा पर निकले हैं, कहाँ तक 2025 में सफल होगा?
भाई हमने तो सुना था कि वो आभार यात्रा पे जाने वाले थे, पर चलिए कम से कम उन्हें इस बात का तो एहसास हो गया कि बिहार की जिस जनता ने उन्हें बुरी तरीके से नकार दिया, उस जनता से संवाद कम से कम करना चाहिए। नेता प्रतिपक्ष हैं, एक जिम्मेदार पद पे हैं, पर अब परेशानी ये हो रही है कि अब तो ये बात आ रही है कि सिर्फ अपने दरबारियों के साथ ही राजकुमार बात करेंगे। तेजस्वी जी एक राजतंत्र और राज परिवार का हिस्सा हैं और वो इस बात को छोड़ने को तैयार नहीं है। तेजस्वी जी का आम जनता से कहीं कोई कनेक्ट हो ही नहीं सकता है, क्योंकि वो लोकतंत्र में विश्वास ही नहीं करते हैं, वो लोग तो राजतंत्र में विश्वास करते हैं। इसीलिए तेजस्वी जी अपने कुछ राज दरबारियों के साथ बाहर घूमने गए हैं। घर में बैठे हुए थे, बहुत दिन से कोई काम नहीं था, कितना सुबह सुबह ट्वीट ट्वीट करते, सोचा कि चलो थोड़ा घूम आते हैं, साथ में कुछ दरबारी हो चले युवराज के साथ। यही तो है उनकी यात्रा।
tejashwi yadav कह रहे हैं कि बिहार के जो सीएम हैं नीतीश कुमार, वो उनके पास जाते हैं और गिड़गिड़ाने का काम करते हैं कि आप हमें मौका दीजिए। क्या लगता है कि सचमुच में नीतीश कुमार इस तरीके का काम करेंगे आने वाले समय में, फिर पलटी मारेंगे क्या?
तेजस्वी जी जो अभी हार हुई है उनकी विधानसभा में, उससे इतने ज़्यादा हताश हो गए हैं, इतने ज़्यादा निराश हो गए हैं कि सच्चाई जानते हुए भी वो कुछ का कुछ बोल रहे हैं। जानते हैं तेजस्वी जी की हालत क्या हो गई है? एक बहुत पुराना शेर है, सुना देता हूं। मैं लाख कह दूं कि आसमां हूं मैं, मैं लाख कह दूं कि ज़मीं हूं मैं, पर उसे पता है कि कुछ नहीं हूं मैं। तेजस्वी जी सच्चाई को जानते हैं, लेकिन उसके बाद भी तेजस्वी जी ये बातें सिर्फ और सिर्फ हताशा निराशा में कह रहे हैं। तेजस्वी जी भी जानते हैं कि राजनीतिक रूप से उनका तंबू बिहार से उखड़ चुका है, राजनीतिक रूप से तेजस्वी जी शून्य हो गए हैं, पर फिर भी दिल के बहलाने को ये सारी बातें कह देते हैं।
आपने देखा होगा कि 2024 लोकसभा चुनाव से पहले उन्होंने जनविश्वास रैली का आयोजन किया था। उसके बाद जो है लोकसभा चुनाव में उनको 4 सीट मिली थी। अब जो है संवाद यात्रा पर निकले हैं, 2025 का विधानसभा चुनाव नज़दीक है, ऐसे में क्या लगता है कि विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से उनकी पार्टी दावा कर रही है कि जो है tejashwi yadav 2025 में मुख्यमंत्री बनेंगे, ये सपना उनका साकार होगा क्या?
भाई, दिन में सपने देखने से तो हम किसी को रोक नहीं सकते। आज के दिन में tejashwi yadav की हालत यह है कि 2010 में जो 22 सीटों पे थी राजद, शायद उस स्थिति में भी tejashwi yadav नहीं पहुंचे और इस सच्चाई को जानते हैं, इसीलिए उन्होंने जनता के बीच जाने की बात छोड़ करके कहा कि मैं अब सिर्फ अपने कार्यकर्ताओं के बीच जानूंगा। tejashwi yadav जी शायद भविष्य में अगर ऐसी ही हालत रही तो नेता विपक्ष का पद भी खो दें। राष्ट्रीय जनता दल बिहार में अब शून्य हो चुका है। बिहार की जनता समझ चुकी है कि राष्ट्रीय जनता दल बिहार को फिर से उसी जंगल राज की तरफ ले जाने की तरफ अग्रसर है और बिहार की जनता फिर से अब जंगल राज की तरफ जाने में कोई इच्छुक नहीं है।
अच्छा, 2025 का विधानसभा चुनाव नज़दीक है, ऐसे में आपके जो घटक दल है उपेंद्र कुशवाहा का बयान आया है कि दो, जो जो लोकसभा में जिस तरीके से आकलन हुआ था, जो समीकरण बैठा था, उस समीकरण के आधार पर विधानसभा में चुनाव नहीं होगा और नहीं लड़ा जाएगा। क्या लग रहा है कि कुछ खटपट चल रहा है क्या?
भाई, उपेंद्र जी को अभी-अभी हम लोगों ने राज्यसभा भेजा है। राज्यसभा में उनको नई पारी के लिए बहुत-बहुत शुभकामना। और उपेंद्र जी जिस ध्येय के साथ राज्यसभा गए हैं वो ध्येय सिर्फ एक है कि बिहार किस तरीके से विकास की राह पे आगे बढ़ेगा और किस तरीके से 2025 में एनडीए 2010 से बेहतर करेगा, 2010 से बेहतर करेगा। 2025 के चुनावों के लिए सिर्फ एक फॉर्मूला है,
2025 में किनके नेतृत्व में आप लोग एनडीए की सरकार बिहार में लड़ेगी?
चेहरा नीतीश कुमार। नीतीश कुमार जी के चेहरे पे, नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में 2025 में एनडीए चुनाव लड़ेगी और 2025 में चुनाव के बाद फिर से नीतीश कुमार जी ही मुख्यमंत्री बनेंगे।
ये फिक्स है।
ये आपके सामने कह रहा हूं, आपके कैमरे पे कह रहा हूं, ओपनली कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता, आधिकारिक प्रवक्ता के तौर पे कह रहा हूं।
लेकिन विपक्ष तो कह रही है कि नीतीश कुमार चुनाव आते आते जो है फिर से पलटी मार देंगे।
मैंने आपको कहा ना, दिन में सपना देखने से किसी को कोई रोक तो है नहीं, इसी को दिन में देखा जाने वाला सपना कहते हैं।
ये थे हमारे साथ कुंतल कृष्ण, जिनको आप सुन रहे थे। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए ek news 24। फिलहाल धन्यवाद।